Hello everyone, myself Vikash Patel. आज हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने जा रहे हैं accounting का, जो कि आपके class 11, 12th, BCom first year, second year, third year जो भी है कॉमर्स में अगर आप किसी भी स्ट-, अ, किसी भी कैरियर प्रोग्राम में जाओगे तो आपको ये जो टॉपिक है journal entry, ये मस्ट है। बिना journal entry करे या बिना गोल्डन रूल्स जाने, इस मेथड के बिना आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले journal entry बनाने के लिए कुछ गोल्डन रूल्स हम लोग पढ़ते हैं कॉमर्स में, ठीक है। वो गोल्डन रूल्स होते हैं, गोल्डन रूल्स, ठीक है। सबसे पहले accounting में तीन टाइप्स के अकाउंट्स होते हैं। पहला अकाउंट है रियल अकाउंट, दूसरा है आप लोग का personal account and third is nominal account. इसको आप क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में किसी भी तरह से लिख सकते हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड या थर्ड सेकंड फर्स्ट, कैसे भी, ठीक है। रियल अकाउंट में दो चीजें आती हैं, एक डेबिट क्या चीज होगा और एक क्रेडिट क्या चीज होगा। वैसे ही सेम पर्सनल चीज, पर्सनल अकाउंट में भी क्या आता है, डेबिट और क्रेडिट। वैसे ही नॉमिनल में भी दो चीजें आएंगी, one is debit and other is credit. यहां तक क्लियर है। सबसे पहले देखिए हमारा जो accounting है उसमें दो एस्पेक्ट्स होते हैं, इसलिए हमारे accounting को डबल एंट्री सिस्टम बोला जाता है, ठीक है। यहाँ दो अकाउंट्स को अफेक्ट करते हैं, first is debit and second is credit. या तो आपके पास से पैसा आए जाएगा या तो पैसा आएगा। Is it clear? ठीक है। तो सबसे पहले रियल अकाउंट अगर है, रियल अकाउंट है तो इसमें देखेंगे what comes in, real account में what comes in और क्रेडिट होगा what goes out, what goes out. इसका मतलब ये कि अगर बिजनेस में कुछ भी चीज आता है, what comes in, कुछ भी चीज आएगा, अगर वो एसेट्स रियल अकाउंट मतलब यहां होता है आप लोग का रियल के अंदर आएगा एसेट्स। क्लियर है यहां तक? एसेट्स, अगर आपके बिजनेस में एसेट्स आ रहा है तो उसको डेबिट कर देंगे। अगर आपके बिजनेस से एसेट्स जा रहा है, what goes out, आपके बिजनेस से जाएगा तो आप क्रेडिट कर दोगे उस चीज को। क्लियर है यहां तक? या एसेट्स बोलने का मतलब, जैसे एग्जांपल ले सकते हैं हम लोग, cash, bank, machine, building, land और बहुत सारे अलग-अलग एसेट्स। इसमें टेंजिबल एसेट्स भी आ सकता है, इनटेंजिबल एसेट्स भी आ सकते हैं, करंट एसेट्स आ सकता है, आपका फिक्स्ड एसेट्स भी आ सकता है। क्लियर है यहाँ तक? I think so पहला वाला जो रूल है रियल अकाउंट का, जिसमें एसेट्स आते हैं, अगर वो एसेट्स है किसी भी ट्रांजैक्शन में अगर एसेट्स रहता है तो उसमें आप देखोगे वो आ रहा है या जा रहा है आपके बिजनेस में। अगर आ रहा है what comes in, अगर आ रहा है तो डेबिट कर दोगे, अगर जा रहा है तो क्रेडिट कर दोगे। यहां तक क्लियर है। अगला है पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट जैसे नाम से पता चल रहा है, पर्सनल मतलब कुछ नाम होगा, ठीक है। अब इस नाम में अगर डेबिट होगा, debit the receiver, credit the giver. अगर कोई रिसीव करने वाला है तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, डेबिट साइड डाल देंगे उसके एंट्री को। अगर वही चीज देने वाला है, गिवर है, तो क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसमें आपका किसी भी पर्सन का नाम आ जाएगा, ठीक है, नेम ऑफ पर्सन, नेम ऑफ पर्सन हो सकता है, मतलब आर्टिफि-, ये नेम ऑफ जो पर्सन ये एक्चुअल में नेचुरल पर्सन होता है। क्या होता है? नेचुरल पर्सन, जैसे राम अकाउंट, मोहन, सोहन, ये सब चीज। फिर एक आता है artificial, artificial person. Artificial person बोलने का मतलब वो कि ऐसा कोई पर्सन, ऐसा ये एक्चुअल में पर्सन नहीं होता, आर्टिफिशियल पर्सन जस्ट एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन या ऐसा एंटिटी या फर्म जो लॉ के द्वारा बनाया गया हो। Is it clear? ठीक है। और एक होता है रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट, ठीक है। नेम ऑफ पर्सन में आपको अलग-अलग नाम दिए जाएंगे, जैसे Ram account, Mohan account, Sohan account. Artificial person में किसी कंपनी का, जैसे राम ब्रदर्स अकाउंट या अग्रवाल ब्रदर्स अकाउंट। रिप्रेजेंटेटिव में क्या होगा, कोई भी रिप्रेजेंटेटिव, जैसे फॉर एग्जांपल कैपिटल अकाउंट, ये सारी चीज रिप्रेजेंटेटिव में आ जाएंगे। तो ये चीज आप क्लियर रखिएगा, पहले ट्रांजैक्शन में कोई रिसीवर है या गिवर है, मतलब आइडेंटिफाई करना पड़ेगा रियल है, पर्सनल आ रहा है कि नॉमिनल आ रहा है। अगर वहां पर पर्सनल आ रहा है तो कोई रिसीव करेगा तो डेबिट हो जाएगा, अगर वही चीज कोई गिव करेगा, गिवर होगा तो क्रेडिट हो जाएगा। क्लियर है? लास्ट एंड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जो मोस्टली हर अकाउंट्स में अलग-अलग फॉर्मेट जो बनता है, जितने भी आपके फॉर्मेट होते हैं वो नॉमिनल अकाउंट यूज होता है। नॉमिनल अकाउंट में डेबिट में होता है all expenses and losses, all expenses and losses, और क्रेडिट में होगा all incomes and gain, all income and gains. Clear है यहां तक? अब देखो एक्सपेंसेस और लॉसेस का मतलब तो बनाने, बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक्सपेंसेस मतलब खर्चे, लॉसेस मतलब जो भी घाटे हैं। अगर कंपनी के कुछ भी घाटे या एक्सपेंसेस होते हैं, लॉसेस होते हैं, तो वो डेबिट में जाएगा। अगर कंपनी का कुछ भी इनकम या गेन होता है तो वो क्रेडिट में आएगा। बस शर्त यह है कि आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए वो रियल अकाउंट है, पर्सनल है या नॉमिनल है। ये चीज याद रखिए, अगर कुछ भी एसेट्स होगा तो वो रियल अकाउंट से लिंकअप होगा। अगर पर्सनल, जैसे नाम है, नेचुरल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन या रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट, तीनों होगा तो आपका पर्सनल अकाउंट का रूल अप्लाई होगा। वही चीज अगर नॉमिनल है, आपको देखना है कि वो एक्सपेंसेस है। जैसे फॉर एग्जांपल एक्सपेंसेस में हम लोग क्या लिख देंगे, सैलरी लिख देंगे, वेजेस लिख देंगे, रेंट लिख देंगे, ठीक है। ये सारे क्या हैं आपके एक्सपेंसेस या लॉसेस हैं। क्लियर है यहाँ तक? क्या loss by fire, loss by theft, जल गया, कोई कैशियर पैसा उड़ा के ले गया, ये सारे क्या हो जाएंगे आपके लॉसेस हो जाएंगे। वही चीज इनकम एंड गेन, क्या पता आपको इनकम कमीशन के रूप में मिल रहा हो। जब तक आपको सैलरी, वेजेस, रेंट, कमीशन ये सब चीज रिसीव्ड है या पेड है ये नहीं दिया है, तब तक आपको हमेशा ये मान के चलना है कि ये सारे आपके खर्चे हैं, ठीक है। तो कमीशन को मैं यहाँ ना लिख के अब बस गेन्स में करूंगा, जैसे कमीशन अगर रिसीव्ड है, सैलरी रिसीव्ड है, ठीक है, ये सारी चीजें। और बहुत सारी चीज आएंगी इनकम एंड गेन्स में। गेन्स में क्या आ सकता है, बहुत सारी चीजें आ सकती है, जैसे कमीशन लिख ही देते हैं, कमीशन रिसीव्ड हो गया, ठीक है। वही चीज अगर आप रेंट नॉर्मल अगर रेंट दिया तो उसको एक्सपेंसेस ट्रीट करेंगे। वही चीज यहां पर रेंट रिसीव्ड बोल दिया है, रेंट रिसीव्ड बोल दिया है, ठीक है, इनकम में आ जाएगा। इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड बोल दिया है, इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड, अगर हमने इंश्योरेंस का क्लेम कहीं मांगा है और वो रिसीव हुआ है तो वो इनकम एंड गेन में आ जाएगा। वही insurance premium paid, insurance premium अगर पेड बोला है, ठीक है, तो आपका एक्सपेंसेस हो जाएगा। क्लियर है? आपको आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। जब तक अगर वो स्पेसिफिकली ये नहीं बोला है कि वो रिसीव हुआ है, तब तक हमेशा हम लोग उसको क्या मानेंगे, एक्सपेंडिचर मानेंगे। यहां तक क्लियर है? ये बेसिक सारे आपके होते हैं गोल्डन रूल्स, और ये गोल्डन रूल्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक पैमाने पे, हर एक स्टेप पे आप आपका काम आएगा। इनफैक्ट ये एमबीए के लेवल में भी काम आएगा। तो ये चीज जो बेसिक है, इस चीज को आप लोग अच्छे से याद रखिए। क्लियर है? ठीक है, ये जो बेसिक टर्म है इतना याद रहना चाहिए, बाकी नेक्स्ट क्लास में देखते हैं।